जी हाँ, नमस्कार मित्रों, आज है ट्वेंटी नाइन्थ नवंबर यानी UPSC prelims को अभी 188 डेज आर लेफ्ट. मुद्दा है 28 नवंबर यानी रविवार और 29 नवंबर मतलब आज सोमवार, दो दिन के न्यूज़पेपर में UPSC एग्जाम के लिए काम की चीज़ें क्या थी। काम की चीज़ें कम ही थी, कुछ खास नहीं। एक रविवार में Good Samaritan Scheme for road accident victims, WTO की मीटिंग पोस्टपोन हुई कोरोना वायरस के चलते। फिर आज के समाचार में है कि HELA Cells क्या होते हैं, रिसर्च में कैसे उपयोगी है, medical ethics, Nuremberg code and फिर इधर उधर की बातें। खैर तो मतलब बहुत कुछ ज़्यादा काम का नहीं, तो वीडियो की लेंथ बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए, कुछ और चर्चा। तो आप जानते हैं हर सोमवार रात आठ बजे Mrunal's मंडे ऐसी ट्वेंटी MCQ की टेस्ट होती है Current Affairs में हमने जो पढ़ा है। पिछले मंडे को जो हुई थी उसमें मैं देख रहा था कई लोगों के बीस प्रश्न है और UPSC में every question is worth two mark, तो टोटल हुए चालीस मार्क। उसमें कई लोगों के मार्क्स आ रहे हैं करीब नाइन पॉइंट फोर। अब नाइन पॉइंट फोर मार्क कैसे हुए होंगे, तो मैं कुछ लगा रहा था आंकड़े। वो ऐसा होगा कि किसी कैंडिडेट ने ट्वेंटी में से आठ प्रश्न सही किए टाइम्स टू, तो सोलह मार्क आए। लेकिन दस प्रश्न में वो तुक्का लगाने में फिफ्टी फिफ्टी करने में गलत हो गया, तो माइनस पॉइंट सिक्स सिक्स चले गए और दो प्रश्न उसने शायद स्किप किए हो। तो कुल मिलाकर कि आउट ऑफ अटेम्प्ट कितना किया, एट प्लस टेन एटीन, उसमें से आठ सही, मतलब फोर्टी फोर परसेंट एक्यूरेसी हो तो आपका स्कोर मतलब कितना गिर जाता है नीचे, सोलह मार्क आ सकते थे अगर सब रॉन्ग नहीं टिक करते। तो ये सब मतलब बुद्धि कब आए कि हमको ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहिए नेगेटिव मार्किंग में, यू हैव टू प्रैक्टिस। खैर उसमें से अब कुछ चुनिंदा MCQ देखते हैं। एक मैंने MCQ सेट किया था, माउंट हैरियट का नया नाम क्या है। याद करो ये सब Current Affairs में था, शायद अमित शाह ने अनाउंस किया था कि वो मणिपुर को जो, जो उसका फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर योगदान है उसको अप्रिशिएट करने के लिए माउंट हैरियट, उसका नया नाम क्या होगा, माउंट मणिपुर। उससे पहले भी कुछ समय पहले शहीद द्वीप वो सब बनाया गया था, वो अलग चीज़ थी, so do not confuse with the other wrong options. तब इसमें पता चला सिक्सटी परसेंट ने करेक्ट किया, यानी फोर्टी परसेंट लोगों ने इसको गलत किया। ऐसी तो मतलब ज्योग्राफी की हाई प्रोफाइल चीज़ें गलत नहीं होना चाहिए। फिर एक प्रश्न था, आगम शास्त्र क्या है। Worship in South Indian temples के साथ जुड़ा मैनुअल है, संगम लिटरेचर है, आयुर्वेदिक मेडिसिन है, एंशियंट वॉर्स के साथ जुड़ा हुआ मैनुअल है। तो जवाब क्या है? कुछ महीनों पहले हमने पढ़ा था कि कैसे साउथ इंडिया में महिला पुजारने भी धार्मिक विधियां कर सके मंदिरों में कि नहीं कर सके, उसके लिए कुछ नियम बना रही थी राज्य सरकार। तो वहाँ पर यह शर्त थी कि वो महिला को अगर आगम शास्त्र का पूरा ज्ञान है तो फिर वो कर सकते हैं।
हिस्ट्री वैसे मैं नहीं पढ़ा था, लेकिन ये वाली इन्फॉर्मेशन मैंने देखी थी और मुझे याद रह गई थी कि आगम शास्त्र तो वो तो साउथ इंडियन टेम्पल के मैनुअल के बारे में ही है, तो मुझे कैसे याद रह गया? कोई काजू बादाम खाया था? नहीं, वो इसलिए क्योंकि मेरे दिमाग में जो स्टोरेज कैपेसिटी है उसमें काफ़ी फ्री स्पेस रहती है, इधर उधर की फालतू चीज़ें मैं एब्जॉर्ब नहीं करता, सिर्फ काम का उतना याद रखने की कोशिश करता हूँ। तो वैसे मुझे हिस्ट्री सब नहीं आता, लेकिन ये वाली चीज़ मुझे याद थी। तो आपने भी यही करना है, पूरा दिन ये टेलीग्राम, व्हाट्सएप, Current Affairs, इतना सब मटेरियल अपने दिमाग में मत भर लो कि असल एग्जाम में जब काम हो तो हम रिकॉल ही नहीं कर पाए जो काम की चीज़ हो। तो इसमें फोर्टी परसेंट लोगों का ही करेक्ट हुआ, जबकि ज़्यादा होना चाहिए। फिर ये प्रश्न था हेंडरसन ब्रुक्स भगत रिपोर्ट किसके साथ जुड़ा है। ये भी कुछ महीनों पहले हमने पढ़ा था, वो इस कंटेक्स्ट में कि सपोज ट्वेंटी इयर्स के बाद कोई कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट हो तो उसको भी सार्वजनिक किया जाए, पब्लिक किया जाए, राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट में उसको प्रोटेक्शन ना हो। तो ये हेंडरसन ब्रुक्स भगत रिपोर्ट जुड़ा था कि 1962 के चाइना इंडिया वॉर में भारत को क्या अच्छा करना चाहिए था, उसकी सब इंक्वायरी रिपोर्ट थी। उसके अलावा एक प्रश्न था correct statement about narcotic drugs and psychotropic substances act. वो आर्यन खान वाले केस में हमने देखा था कि अगर कोई व्यक्ति स्मॉल क्वांटिटी के साथ पकड़ा जाए तो क्या होगा, पहली बार उसको आसान सजा होगी, एक साल तक की सजा हो भी सकती है, या उसको रिहेबिलिटेशन में भेजा जाए। और सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री सोच रही थी कि नहीं सजा ही नहीं हो, सीधा रिहेब में भेजा जाए। तो यहाँ फर्स्ट स्टेटमेंट क्या कहता है, as per the act person found with small quantities may be treated as distributor of the drug, उसे विक्रेता या स्मगलर माना जाए तो वो तो गलत है। Second, department of revenue under the finance ministry is the nodal department for NDPS act, वो सही है, हमने पढ़ा था। इसका काम होम मिनिस्ट्री वगैरह नहीं देखती, ये काम department of revenue under finance ministry देखता है। अब असल में इसका जवाब क्या होगा, तो मतलब correct statement is only two, लेकिन इसके जो ऑप्शन थे वो टाइप करने में या पेस्ट करने में मुझसे गलती हुई, तो असल में स्टेटमेंट सिर्फ दो हैं क्वेश्चन में, और कोड कैसे हैं, only one and two, only two and three, only one and three and all of the above. असल में क्या, only one, only two, both and neither. खैर जो लोग बहुत सारे टेस्ट देते रहते हैं तो उनको पता होगा अच्छा यहाँ पर असल में ओनली टू होना चाहिए। सो आई रिग्रेट दिस, मैं इसके लिए माफ़ी भी माँगता हूँ और मुझे शर्म भी आ रही है। कुछ ऐसी संस्था है उनको दो तीन क्वेश्चन कैंसिल भी करने पड़े तो ना उनको माफ़ी मांगते हैं ना शर्म आती है। नॉनदलेस ये जो अपना Unacademy पोर्टल है जहाँ पर ये सब फ्री टेस्ट होते हैं, गलतियाँ होती है। इससे पहले भी एक प्रश्न मैंने सेट किया था, हरित दरा क्या है, वो आई सी ए आर ने बनाया है, लेकिन उसमें टाइपिंग में मुझसे गलती हुई थी, आई सी एम आर।
आपको कुछ गलत दिखे ऐसा तो क्या करना है, वो जब आप टेस्ट दे रहे हैं उसके बाद जब आप वापस उसको रिव्यू करते हैं तो क्वेश्चन में तीन डॉट होते हैं। ये तीन डॉट को आप क्लिक करो, उससे क्या होगा, दो काम हो सकते हैं। चेंज लैंग्वेज, आपको इंग्लिश की जगह हिंदी वाला पढ़ना है तो वो भी कर सकते हैं। एंड रिपोर्ट, मतलब प्रश्न में कुछ गलती लगे तो आप उसमें रिपोर्ट कर दें कि अच्छा इनका करेक्ट ऑप्शन, क्योंकि यहाँ पर दो स्टेटमेंट है तो तीन वाला ऑप्शन क्यों है वगैरह। So do you may do like this. अब ये जो टेस्ट हुई पिछले सोमवार, उसमें जिन जिन लोगों ने सब करेक्ट कर दिए उनको बधाई। भाई अंकुर गौर, रचना, दिनेश, आयुष, प्रतीक, आदित्य, एम एम, पीयूष, हर्षिता, अर्चना, ये हुए टॉप टेन। इसके अलावा ऐसे सभी लोग जिन्होंने 40 मार्क की टेस्ट में कम से कम 20 मतलब 50% स्कोर किया, उन सबको बधाई। तो उस हिसाब से रैंक 145 पर भाई अतीश, नीतेश, उसके ऊपर रितेश, राजीव, प्रतीक, प्रियंका, अमृता, सागर, भरत, प्रियंका, रवि, सौरभ, कुलवंत, कारुण, निशा और बाकी सब लोगों को भी बधाई। जिनके कम टिक हुए तो कुछ दिल छोटा नहीं करना, वो सब आप रिवाइज कीजिए। तो ये हर सोमवार होती रहती है। आज रात भी आठ बजे है तीसरी test. So if you are interested you can give it. आपको मिल जाएगा लिंक ये वीडियो के Description में या मेरी website Mrunal dot O R G slash current में भी वो बैनर है उसका। इसके अलावा मंगलवार मतलब कल रात mains के MODEL ANSWER जो पिछली परीक्षा हुई UPSC mains 2020, उसके अंदर economy, agriculture, food processing, science technology, वो एनवायरनमेंट डिजास्टर, वो सब कंप्लीट किया था। थोड़ा बाकी था सिर्फ साइंस और सिक्योरिटी बॉर्डर मैनेजमेंट के जो प्रश्न पूछे गए। कल रात नौ बजे फ्री लाइव लेक्चर में मैं उसे सॉल्व करूंगा कि कैसे अप्रोच कर सकते थे, क्या गलतियां लोग करेंगे। You can also go for it, link सब नीचे है। खैर, तो ये सब चीज़ें थी टेस्ट के बारे में। Now coming back to the main topic, that is रविवार और सोमवार के न्यूज़पेपर में जाने लायक क्या था, कुछ खास नहीं था। सबसे पहले मामला है ये रोड एक्सीडेंट। रोड एक्सीडेंट में आप पाते हैं सड़क दुर्घटना में ये पाया जाता है कि विद इन वन आवर अगर पेशेंट को हॉस्पिटल भेजा जाए तो उस गोल्डन आवर में उसकी जान बचने के चांस बढ़ जाते हैं। लेकिन आप कई बार पाते हैं कि लोग मदद नहीं करते, क्यों? उनको पुलिस की झंझट से परेशानी होती है। पुलिस की झंझट कैसे? कुछ बार ये हो वो विक्टिम गिर गया हो, उसका मोबाइल कहीं पर गिर गया हो या टूट गया हो, फिर आप उसको हॉस्पिटल ले जाए और फिर पुलिस आपसे ही पूछताछ ऐसे करे कि तुमने ही मोबाइल चुराया या तुमने इसके सोने की चेन चुराई है। भले आपने ना चुराई लेकिन उसको असल में ब्राइब में, करप्शन में आपसे पैसा मांगना, इसलिए वो ऐसा परेशान करे पुलिस वाला, तो लोग डरते हैं। तो इस बार सरकार ने क्या किया था, कुछ समय पहले मोटर व्हीकल एक्ट कानून में सुधार किया। उसमें ऐसा है कि Good Samaritan यानी नेक दिल आदमी, वो अगर किसी को हॉस्पिटल ले जाता है एक्सीडेंट विक्टिम को, तो अपना नाम रजिस्टर में लिखना ज़रूरी नहीं है, डॉक्टर को बताना ज़रूरी नहीं है, पुलिस को बताना ज़रूरी नहीं है।
फिर भी पुलिस अगर आपको देख ले अच्छा इसने हॉस्पिटल में ले गया था, तो बाद में जो कानूनी प्रक्रिया होती है उसमें भी ये नेक आदमी ने जाके कोर्ट में हाजिरी लगाना भी ज़रूरी नहीं, वरना वो ये सोचे मुझे हर बार सुनवाई में जाना पड़े, मेरा टाइम वेस्ट हो जाए। तो ये सब उनको रियायती दी गई है। एडिशनली केंद्र सरकार एक लाई है योजना जिसका नाम है Good Samaritan Scheme. वो ऐसा कि रोड एक्सीडेंट विक्टिम को विद इन वन आवर अगर कोई आदमी हॉस्पिटल में पहुंचाता है तो उसको पाँच हज़ार रुपये इनाम दिया जाएगा। लेकिन ये इंडियन एक्सप्रेस में सब उसकी कंट्रोवर्सी ये है कि कई स्टेट गवर्नमेंट ने अभी इसको नोटिफाई नहीं किया, नीचे ज़मीन पर क्रियान्वित नहीं किया। और दूसरा कि ये योजना एक आदमी को साल में पाँच बार ही मिलेगी, तो कोई ऐसा नहीं कि अगर आप ये सोच रहे हैं मैं फुल टाइम ये जो एक चौकड़ी या नाका है जहाँ एक्सीडेंट होते हैं उधर ही बैठा रहता हूँ, विक्टिम को लेते जाऊँगा तो मैक्सिमम पाँच बार मिलेगी, तो ये फुल टाइम जॉब नहीं कर सकते आप इसका। आगे बढ़ते हैं, रविवार का page twelve, world trade organisation, विश्व व्यापार संगठन, उसकी मिनिस्टेरियल कॉन्फ्रेंस होती है, सामान्य रूप से एवरी टू ईयर दो दो साल पर होती है। इस बार जिनीवा स्विट्जरलैंड में होने वाली थी, लेकिन अब जानते हैं ये कोरोना का नया ओमिक्रॉन वायरस वेरिएंट आया है, जिसके चलते अलग अलग देशों में लॉकडाउन या ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन डाले जा रहे हैं, तो कुछ मंत्री हाजिरी नहीं दे पाएंगे। इसलिए डब्ल्यूटीओ की डायरेक्टर जनरल कौन है? नगोजी ओकोंजो इवेयाला, नाम याद रखना है particularly for non IAS exam, उन्होंने मीटिंग को पोस्टपोन किया है। स्विट्ज़रलैंड की तरह नक्शे में ये रहा स्पेन, फ्रांस, और ये जो ऐसा क्रीम रेड कलर जैसा है वो है स्विट्ज़रलैंड, बाजू में जर्मनी, इटाली, ये सब है। दूसरा यूरोप में प्लेसेस इन न्यूज़ में यूके किधर है, ये इस तरफ फ्रांस है तो सामने की साइड होना चाहिए, यूनाइटेड किंगडम, ये रहा ब्लू कलर वाला, वहाँ पर स्टॉर्म आर्वेन आया है। उसके बाद का मुद्दा आज का न्यूज़पेपर, मतलब टू ट्वेंटी नाइन नवंबर। जानने लायक चीज़ों में पेज वन पर वही सब, अब संसद सदन शुरू होगा तो सब ऑपोजिशन क्या सोच रहा है, फार्म लॉ की वही सब रोना धोना जारी है अभी भी। जानने लायक चीज़ों में गुजरात स्टेट सर्विस एग्ज़ाम के लिए एक प्रवासी शिक्षक योजना, वो ऐसा है कि याद करो ये कोरोना में क्लास टेन वाले बहुत सारे बच्चों को पास कर दिया है, तो क्लास इलेवन में पारंपरिक रूप से समझो कि ऐसा सोचा कि ten thousand teachers will be required, लेकिन ये सबको ही पास कर दिया तो अभी फिफ्टीन थाउजेंड टीचर्स रिक्वायर्ड, तो लाएं किधर से? इसलिए विजिटिंग टीचर स्कीम की जहां पर टेम्पररी रूप से कुछ टीचर्स को रखा जाए। आगे बढ़ते हैं पेज सेवन, उसमें साइंस के कुछ समाचार थे, तो सब भी साइंस का मैं इधर ही आपको बता दूं। मामला ये है कोरोना में वेरिएंट्स ऑफ कंसर्न, अभी कुल मिलाकर पाँच है। कौन कौन सा ये लेटेस्ट है? ओमिक्रॉन जो साउथ अफ्रीका से पाया गया, डेल्टा वेरिएंट जो भारत में पहली बार रिपोर्ट हुआ, ऐसा नहीं कि भारत से पैदा हुआ लेकिन रिपोर्ट इधर से पहले हुआ, गामा वो ब्राज़ील से, फिर बीटा वो साउथ अफ्रीका से और अल्फा वो ब्रिटेन से। अब ये जो सब वेरिएंट है उसके नाम में देखो कोड नेम कैसा है, ओमिक्रॉन का B one one five two nine, इसका मतलब क्या, ये बी वन टाइप के जो सीरीज होगी वायरस की उसी के साथ ये आगे बढ़ रहा है। तो यानी डेल्टा वेरिएंट जो होगा बी वन सिक्स, उसमें से ये और म्यूटेशन होके विकृत स्वरूप होके ओमिक्रॉन बना होगा। इसके अलावा साइंस में ही ये कोरोना में वेरिएंट्स ऑफ इंटरेस्ट, मतलब अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इन्वेस्टिगेट कर रहा है, लामड़ा जो पेरू से पाया गया और म्यू जो कोलंबिया से पाया गया। अब ऐसा तो ए बी सी डी करके जेड तक जितने ग्रीक लेटर हो गए सबके हम नहीं करने बैठेंगे, जो बड़े बड़े वाले हों थोड़े याद रखने चाहिए, delta, India, alpha, Britain, Omicron, Africa वगैरह। आगे पब्लिक हेल्थ, कोरोना और बाकी सब चीज़ों में HELA Cells, ये क्या है? अमेरिका में एक अश्वेत महिला थी हेनरिएटा लैक्स, उसको सर्वाइकल कैंसर हो गया। तो वो कैंसर की जो गांठ थी उसे निकाला गया और उसमें एक अजीब बात ये थी कि उसमें जो ट्यूमर सेल्स थे they continue to multiply और double every day even now in the laboratory outside human body. उसके शरीर से वो सेल तो निकाल दिए लेकिन अभी भी प्रयोगशाला में वो रोज़ दुगना हो जाते हैं, उनकी संख्या डबल होती है। तो इससे वो सब वैज्ञानिक रिसर्च करते हैं। उससे क्या फ़ायदे हुए? ये जो हेनरिएटा लैक्स यानी हेला, उसके सेल्स को जोनास साक ने उससे पोलियो की वैक्सीन बनाई थी उस पर रिसर्च करके। एच आई वी कैसे फैलता है उसकी रिसर्च हुई थी। ये सर्वाइकल कैंसर की वैक्सीन बनी है। कोरोना वायरस कैसे फैलता है और उसकी वैक्सीन बनाने में भी इसके ये सब रिसर्च में काम आया है। तो ये सबको देखते हुए उसकी नई प्रतिमा लगाई गई है इंग्लैंड में। इसमें एथिकल कंसर्न्स क्या है? ये जो हेनरिएटा लैक्स का ये ट्यूमर सेल थे जिस पर इतना सब रिसर्च हुआ, अरबों डॉलर कमा लिए फार्मास्यूटिकल कंपनियों ने, लेकिन उसके परिवार को कुछ पैसा नहीं दिया, उसको तो शायद मर गए तो पता भी नहीं होगा कि ये सब मेरे रिसर्च के चलते हुआ। उसी से जुड़ा हुआ एक और कॉलम में वहीं पर मामला था मेडिकल एथिक्स। मेडिकल एथिक्स में ये नाजी जर्मनी में हिटलर यहूदियों पर अलग-अलग टाइप के मेडिकल रिसर्च करवाता था, क्योंकि उसको वो सब रिसर्च से यूजेनिक्स, मतलब ऐसा जनीन शास्त्र की बेस्ट में बेस्ट बच्चा पैसा पैदा कैसे हो, और ये सब विकलांग लोग, अश्वेत लोग, ऐसा बच्चा नहीं चाहिए हमको। तो ऐसी शुद्ध आर्यन नस्ल पैदा करने के लिए रिसर्च होते थे, बहुत ही क्रूर किस्म के सब क्रूअल मेडिकल रिसर्च डन।
उसके बाद हुआ second world war. Second world war के बाद मित्र राष्ट्र एलाइड फोर्सेज द्वारा नाजी नेताओं पर मुकदमे चले, जिसको हम कहते हैं नूरेमबर्ग ट्रायल्स, जर्मनी के नूरमबर्ग शहर में होता है। तो उन क्रूर डॉक्टरों पर भी मुकदमा चला और उसमें से नूरमबर्ग संहिता, Nuremberg Code was developed. वो उसमें बात क्या होगी, लगाओ लॉजिक कि बिना मरीज की अनुमति पर उसका रिसर्च नहीं हो सकती, कोई भी रिसर्च क्रूर नहीं होनी चाहिए, समाज की भलाई के लिए होनी चाहिए, मतलब वो सब एक्समैन वाला जो रिसर्च करे और ऐसा सब म्यूटेंट बनाए वो सब नहीं होना चाहिए, कॉमिक बुक वाला वगैरह वगैरह। लेकिन फिर भी हम पाते हैं कि चीन में तो Nuremberg Code का वो लेटर एंड स्पिरिट में पालन नहीं कर रहे हैं, उनकी वो सब माइनॉरिटीज़ अल्पसंख्यकों पर जबरन प्रयोग किए जा रहे हैं। उसी कॉलम में एथिक्स का हमें एक कोटेशन मिले मार्टिन लूथर किंग जूनियर द्वारा, the time is always right to do what is right. जो सही या नैतिक कदम है उसको करने के लिए कौन सा समय बेस्ट है? राशि भविष्य में देखना चाहिए, कुछ खास तारीख ढूंढनी चाहिए? नहीं, हर समय हमेशा सही ही होता है जो चीज़ सही है उसे करने के लिए। तो आपका होमवर्क ये है, कुछ बार UPSC के ये एथिक्स Mains Paper 4 में कोटेशन दिए जाते हैं, then you are required to elaborate it. हाँ, तो सोचो इसको पूछा जाए तो आपको ऐसे कौन से केसेस ऐतिहासिक या कंटेम्पररी लगते हैं जहाँ पर आपको लगे कि जो नैतिक है वो नहीं हो रहा है और उसे नैतिक करने का सही वक्त यही है। आगे page 9, internal security for mains paper 3, Naga peace accord. उसमें कई समय से वो सब अलगाववादियों के साथ, ये रहा नागालैंड और भारत सरकार बैठेगी किधर, दिल्ली में इधर चर्चा हो रही है। अब चर्चा में तकलीफ क्या आई, 2015 में सरकार ने उनको ये कहा कि हम आपकी सॉवेरिनिटी का सम्मान करेंगे, मतलब दोनों की संप्रभुता का सम्मान होगा, नागालैंड के ये सब अलगाववादी भी और भारत सरकार भी। मतलब शायद कुछ ऐसा बोलना चाहती थी उस वक्त 2015 में सरकार कि जैसे जम्मू कश्मीर में अपना अलग संविधान, अलग ध्वज, अलग स्वायत्तता थी आंतरिक मामलों में, ऐसा ही स्पेशल स्टेटस नागालैंड को मिले। लेकिन फिर आप जानते हैं कि 2019 में आर्टिकल 370 तो हमने हटा दिया है, तो अब तो जम्मू कश्मीर में भी ऐसा कोई special status, separate constitution, separate flag नहीं है, तो ऐसी रियायतें अब नागालैंड को भी नहीं मिल सकती। लेकिन वो जो अलगाववादी है वो नहीं कि हमको तो वही चाहिए, but union government is not interested, तो वहाँ पर वो मामला अटक गया है। मित्रों, ये इंटरनल सिक्योरिटी में जो प्रश्न आते हैं, अगर जब से नया सिलेबस आया 2013 से एनालाइज करें तो घिसे पीटे वही सब चलता है। कभी-कभी रैंडम कुछ पूछ ले कि वो साइबर डोम प्रोजेक्ट क्या था, वरना वही सब बॉर्डर एरिया में क्या चैलेंज, इंटरनल सिक्योरिटी में क्या चैलेंज, साइबर क्राइम क्या होता है, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म, नक्सलवाद से लड़ने के लिए क्या हो चुका है, क्या करना चाहिए, ऐसा सब 2020 Mains में भी पूछा था। और उसके MODEL ANSWER की लेक्चर सीरीज फ्री में कल रात 9 बजे मैं करने वाला हूँ। मेरी प्रोफाइल पेज Unacademy dot com slash at Mrunal dot O R G, उसमें तीसरी रो में आप जाएंगे, ये सारे स्पेशल क्लास मिल जाएंगे, so you can join it.
आगे बढ़ते हैं पेज इलेवन एक्सप्लेन सीरीज में। केंद्र सरकार वो मिनिमम सपोर्ट प्राइजेस ये वाले क्रॉप पर अनाउंस करती है। इनपुट जो भी उत्पादन की लागत थी उस पर फिफ्टी परसेंट ज़्यादा प्रॉफिट हो, ऐसा one point five times the input cost, ऐसा सब उसका फॉर्मूला है। लेकिन सभी के सभी क्रॉप्स पर ये असल में सरकार खरीदती नहीं है। वो सब चीज़ें हम पहले से जानते हैं, उसी की घिसी पीटी बातें वापस एक्सप्लेन सीरीज़ में आई है। जो लोग नहीं जानते हैं तो वो आप एक्सप्लेन सीरीज़ पढ़ो। पेज थर्टीन इंटरनेशनल सब पर्सन इन न्यूज़ में जोसेफिन बेकर, जो एक डांसर, सिविल राइट एक्टिविस्ट और जासूस थी, उसको फ्रांस में जो एक स्मारक है जहाँ पर सबसे बेस्ट में बेस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी को स्मारक है, उसमें उसका नाम है। हालांकि अपनी एग्जाम के लिए इतना काम का नहीं, even for non I S exam, क्योंकि ये बहुत दूर की चीज़ है। अगर नोबेल पारितोषिक मिलता तो हम देखते, लेकिन हो सकता है कहीं पर रॉन्ग ऑप्शन सेट करने के लिए इसको यूज़ किया जाए। जैसे वो HeLa सेल हेनरिएटा लैक्स क्यों इंपॉर्टेंट है, तो वो तो पता होना चाहिए, क्योंकि बायोटेक्नोलॉजी में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो। हाँ, तो रॉन्ग ऑप्शन में फिर डाल सकते हैं जोसेफिन बेकर। आगे Economy, अब Economy में भी आज कुछ खास काम का नहीं, वही सब क्रॉस बॉर्डर इंसॉल्वेंसी। अनिल अंबानी भारत में लोन नहीं चुका है और उसकी अमेरिका की मिलकत जब्त हो जाए बैंक द्वारा, और उसी तरह जेफ बीजोस अमेरिका में लोन नहीं चुका है और बैंक ऑफ अमेरिका भारत में उसकी प्रॉपर्टी जब्त करे, तो ऐसा सब अभी अपने कानून में इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड में नोटिफाई नहीं है। Corporate ministry of corporate affairs सोच रही है कि बेहतर होगा अगर हम लोग United Nations Commission on International Trade Law यानी यूनिसिट्राल ने एक मॉडल आदर्श कानून बनाए, उसको एक कॉपी कर लें और उस हिसाब से हर देश में जो प्रक्रिया होती है हम भी करेंगे और आपस में सब एक दूसरे को सम्मान करें वगैरह। अब वो वही सब घिसा पीटा राग चल रहा है, इसमें जाने लायक जो होगा वो सपोज वो नोटिफाई भी कर दें तो भी गिन के लग, आप लिख के रखो, Economic Survey 2022 में ये सब बैड लोन की हमेशा चर्चा होती है, वो वापस इसको रिकैप करेगा, अच्छा ऐसा किया गया है, तो तब हम पढ़ लेंगे इसका क्या पॉजिटिव नेगेटिव है। So that was the newspaper for today. Get ready for the Mrunal's Current Affairs 20 question की क्विज आज रात आठ बजे, एंड बेस्ट ऑफ लक।